हेलो स्टूडेंट्स वागत है आप सभी का मेरे यूटूब चैनल लाइटे ड्राइंग इंसाइड में आज का जो हमारा टोपिक है वो है ब्लूप्रेंट रिडिंग के उपर जिसमें मिसिंग व्यू का टोपिक है जो हमारा और यह four semester जो two year mechanical trade firm अटरण और मशिनिस्ट रसिम मोटम म्कैनिक स्वेकल کے ट्रेड जितने भी दो साल की में इजिनेरिंग की ट्रेड फोर समेंस्टर जिनका जून में वेकर में आजिनेरिंग ड्राएंग का उस के अंदर यह most important topic है लगवग हर बार आता है आपको कोई दो व्यू दियोंगे तो तिसरा व्यू जो है आपको इसके अंदर फाइल करना होता है तो जैसे कि हमने इसके उपर पहले भी वीडियो बनाई है तो उसी के उपर हम अब नया एक्जामपल लेकर आए हैं और यह जो आज वाला example है यह exam में भी आयो हुए एक बार तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो हमारा topic है missing view के उपर जैसे कि यह आपको दिख रहाओ का दो वी दियू में front और side view तो यह हमारा third angle projection के अंदर है यह sorry first angle projection के अंदर first angle projection के अंदर दिया हुए आपको तो इसका आपने third जो view है top view उसका find out करना है तो सबसे पहले जैसे कि मैंने पहले पर बताय था आपको इसकी इस तरह कोई कोश्य नहीं तो आपने इसकी लंबाई चोड़ाई और उचाई आपने पता करने है लंबाई कहां से आएगी elevation में front view के अंदर 44 है यहाँ पर और चोड़ाई side में आएगी आपकी 60 और उचाई आपकी हाँ इसी ब्लोक की खाई होगी 45 तो 44-60-45 का आपने एक isometric block ऐसी तरह से त्यार कर लेना है उसके बाद आपने जैसे हमें कहां रहा हूं first angle projection में तो आपने यह आपको दियान रखना है कि first angle में left वला view राइट में बनता है तो इसका खास दियान रखना है तो यहां पर हमाई right view बनाया हुआ है लेकिन जब isometric में portion में होगा तो यह आपका रहेगा left side के अंदर तो यह आपका side होगी और front आपका यहां हो जाएगा यह दियान रखना है इस change का first angle में third angle में कोई change नहीं होता है left वला left में right वला right में लेकिन first angle में change है यहां right view दियो होगा है लेकिन original इसका left view हमें बनाना होगा तो left में यह आपकी side हो जाएगी और यह आपका front हो जाएगा यह आपका side है और यह आपका front हो जाएगा top view जो है यह हमें find out करना है निकालना है यहां से इन दो की side से तो सबसे पहले मैंने पहले बिताए था कि जो common चीज़ है वो आपने इसके अंदर ढ़ननी है तो यह देखी साफ दिखाई दे रहा है जो नीचे का जो base है दोनों का 20 से पहले यही आपने यहां बनाना है तो यह आप यहां सीधा बना लेंगे side square की side से भी बना सकते हैं तो यह हम side square ले लेंगे और इस तरीप के से यह इसका जो base है यह हमने त्यार कर लिया है उसके बाद देखिए जब side से देखते हैं तो इस तरह की अकरिती दिखाई दे रही हमें तो इस तरह से आपने base स्यार कर लेना है उसके बाद यहां देखिए side में यह इस तरह की अकरिती बनी हुए है और जबकि front में यह इतनी दूरी छोड़कर यह दो step दिखाई दे रहे हैं तो आपने पहले जो यह step दिख रहे है यह क्या इतनी जिगा खाली है तो इसका निशान लगा लेंगे हम front में कितना ही है 24 से 32 गटाएंगे तो यह आपका 12 बज़ जाएगा तो यहां से यह 12 पर हमने एक line ऐसे करज दी इसी तरह front में भी इतना gap खाली रहेगा तो इसकी भी हमने यहां से 15 का यह gap तो यह खाली कर दिया है तो इसका आपने यहां box त्यार करना है इसे लिए प्झाएंगे लिए आपको त्यार करना हमने ही हमने ही वा से हमने ही हम हम यहां तरहा हिए 12 इसी Bowl इसे फिसी देख़े है इस तरीके से आपने वोक्स इसका बनाना है इस तरीके से आपने वोक्स त्यार करना है और जो एक्स्टर लाइन्स है वो आपने याँ ट्रिंड कर देनी है ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे इस तरीके से आपका ये बोक्स जो बना हुआ है गैब के उपर ये आपका बनके त्यार हो गया है अब जो अक्रिति की हम बात कर रहे थे वो इसके उपर आपकी त्यार होगी तो ये देखिए यहां से 15 छोड़कर फिर आपका 15 mm आपने याँ डार करना है यहां से 15 छोड़कर ये आपने जो अगला 15 है ये आपका इतना डार करना है उसके बाद 90 डिगरी के नीचे आपने यहां एक सेंटिमेटर आना है ये एक निचे आगए और उसके बाद ये बिलकुल कॉर्नर पर आपका यहां इस तरह से मिलेगा और यहां से ये इधर कॉर्नर है जो ये शेप दिख्री बिलकुल आपने या बना देनी है अब इसी को या आपने उस तरफ सेट स्केर की साहता से इसके जो पॉइंट्स हमें मिले हैं उनको दूसरी तरफ लेकर चलना है ये कि ये आ जाएगा एक आपका नेक्स्ट ये मिल जाएगा उसके बाद एक पॉइंट यहां से जाएगा ठीक है यहां से इसको हम नबे पर मिलाएंगे और इसको फिर हम फ्री हैंड यहां इनको आपस में मिला देंगे तो ये इसका ओब जैक्ट जो है बनकर प्यार हो गया है ये दिख रहा होगा आपको इसको साफ कर देंगे जो एक्स्ट अलाइन्स है तो यह आपको अच्छे से दिखाई दे जाएगा कि हम ने क्या चीज़ यहां बनाई है तो यह देखिए अब आपको अच्छी तरह के से दिख रहा होगा इसका जो ओरिजिनल व्यू बनके त्यार हो चुका है तो यह आपका इस तरह का बनने के बाद यह कंप्लीट व्यू इस तरह का इसका इसोमेटिक व्यू दिखाई देगा अब हमने बनाना है इसका टोप व्यू बनाना है तो फॉरंट यहां से है तो इधर से देखेंगे तो आपका एक ही एल दिखेगा तो यहां आपने नीचे इसकी जो लंबाई है साथ रहेगी इसको यह बोक्स त्यार हो गया है अब यहां से यह कितना है आपका जो हमने छोड़ा था पंदरा यहां से आप अंदर अले लिजिए और यह आपका है अंदर 32 तो यहां से आपने चलना है यह आपका 32 हो गया अब 32 के बाद पूरा यहां यह इसकी सीद में ही आएगा यह यहां आपका एल टियार उसको है इसके बाद जो दो पॉर्शन आपके यह दिखेंगे उपर से यह कितना है यहां से पंदरा है फिर पंदरा है यहां से आपके पंदरा पंदरा के पार्टीशन है यह पंदरा हो गया यह पंदरा हो गया और यह तीसरा आटोमेटिक आपका उतना ही बचेगा तो यह आपका प्लान जो था तो फ्यू पुछा हुआ था यह बनकर त्यार हो चुका है तो इसी तरीके से आपने वहां तीनों भी विश्टन से ब्राबर स्पेस दे के आपने वहां सेट करने हैं और पूरा जब त्यार करोगे तब ही आपको पूरे नहीं नमबर मिलेंगे तो यह 30 से 40 के बीजों भी 45 नमबर का भी यह कोश्चन आपका आया हुआ है पेपर के अंदर जैसे कि यहां मैं आपको पेपर दिखा रहा हूँ यह देखिए 30 नमबर का यह कोश्चन आया हुआ है दो वीडियों है तीस तरफ विउस के अंदर आपने निकालना है यह 30 नमबर का यहां दिखा रहा हूँ तो यह आपने देख लिजी अच्छे से 30 नमबर का यह कोश्चन आया हुआ है जो हमने यहां भी आपको सोल्व करके दिखाया है तो आपने यह Missing View अला टोपिक अच्छे से करना है और पेपर के Point of View से पिछले 2 या 3 साल के जो पेपर है उनमें यह कोश्चन इस तरह का काफी बार आया हुआ है तो आपको इसके अच्छे से त्यारी करनी है अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरे चैनल को सब सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दुबाना ना भूलिए और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसको लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर भी जरूर कीजिएगा धन्यवाद